दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हम Maharashtra Corporation stock के अंदर डिटेल्स पे एनालिसिस करने के लिए जा रहे हैं। देखिए ये Maharashtra Corporation stock, अगर आप उसका स्टॉक प्राइस को देखोगे उन्यासी पैसा के आसपास ये स्टॉक प्राइस आपको देखने के लिए मिलेगा और ये लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे टू पॉइंट सिक्स परसेंट के आसपास ये स्टॉक ऊपर आके क्लोजिंग दिया है। तो काफ़ी लोग इस पे एक्साइटेड अभी हो रहे हैं कि ये स्टॉक के अंदर बड़ा मूवमेंट हमको देखने के लिए मिलने वाला है, क्योंकि पॉइंट सेवन नाइन पैसा के आसपास स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है। और देखो इसका अगर आप fifty two weeks high and low को देखोगे तो ये लेवल के आसपास देखो टू रुपीज़ के आसपास उसका हाई बनाया है और पॉइंट सेवन वन के आसपास इसका लो बनाया है। टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन उनचास करोड़ है, तो एक स्मॉल कैप कंपनी है, तो इसीलिए ये लेवल के आसपास लोगों का इंटरेस्ट बन रहा है कि ये काफ़ी स्मॉल कैप कंपनी है तो हम इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करेंगे तो हमको बहुत बड़ा मुनाफा इस पे मिलने वाला है। तो देखिए उसके बारे में डिटेल्स पे एनालिसिस करने से पहले मैं एक बार आपको टेक्निकल चार्ट भी दिखा दे रहा हूँ कि टेक्निकल चार्ट के हिसाब से ये स्टॉक कैसे मूवमेंट हमको इस पे देखने के लिए मिल रहा है। तो देखिए टेक्निकली मैंने यहाँ पे मंथली कैंडलस्टिक पैटर्न ओपन करके रखा है और ये मंथली कैंडलस्टिक पैटर्न के हिसाब से एक चीज़ यहाँ पे आप नोटिस करो, जब ये स्टॉक लिस्ट हुआ था मार्केट पे तो देखो अराउंड जनवरी दो हज़ार आठ के आसपास ये स्टॉक लिस्ट हुआ था और लिस्ट हुआ था ये अराउंड पैंतालीस के आसपास, ये लेवल के आसपास लिस्ट हुआ था। उसके बाद जो ऊपर की तरफ मूवमेंट इस पे हमको देखने के लिए मिला है अट्ठावन के आसपास ये ऊपर की तरफ गया था। उसके बाद देखो इस पे सेलिंग प्रेशर हमको देखने के लिए मिला और ये stock continue lower high lower low pattern formation करके ये नीचे की तरफ आ गया। और बेसिकली ये कंपनी देखो किस टाइप का कंपनी है, ये ये बेसिकली यहाँ पे इन्वेस्टिंग ट्रेडिंग के अंदर ये काम करता है और टेक्सटाइल बिजनेस के अंदर, टेक्सटाइल प्रोडक्ट के अंदर ये कंपनी काम करता है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे दो हज़ार आठ पे हमको प्रॉपर क्रैश मार्केट पे देखने के लिए मिला था, मार्केट नीचे की तरफ आया था, तो यहाँ पे शायद उनको ट्रेडिंग पे लॉस हुआ होगा, वो जो इन्वेस्टमेंट वगैरह किए होंगे, इसीलिए स्टॉक का प्राइस भी धीरे धीरे नीचे की तरफ आ गया। लेकिन उसके बाद अगर आप देखोगे, देखो ये स्टॉक कैसे परफॉर्म कर रहा है। ये अराउंड दो हज़ार आठ जन दिसंबर के आसपास देखो ये पूरा नीचे की तरफ आ गया था, थ्री रुपीज़ के आसपास, थ्री फोर रुपीज़ के आसपास। उसके बाद ये थोड़ा रिकवर करके ऊपर आने की कोशिश किया, ये लेवल के आसपास थोड़ा कोशिश किया था ऊपर की तरफ आने के लिए, लेकिन यहाँ पे वापस ये सिक्सटीन रुपीज़ के आसपास आने के बाद इस पर फिर हमको फॉल देखने के लिए मिल गया। और ये देखो ये जो फॉल दोबारा देखने के लिए मिला ये दो हज़ार चौदह पे देखने के लिए मिला सितंबर महीना पे। तो डायरेक्ट ये इलेवन रुपीज़ के आसपास चल रहा था ट्रेड, फिर थर्टीन का हाई लगा के ये लेवल के आसपास देखो थर्टीन का हाई लगा, थर्टीन का हाई लगा के फिर ये नीचे की तरफ आ गया। तो दो हज़ार चौदह के बाद देखो ये स्टॉक उतना कुछ परफॉर्म नहीं किया है, उतना ऊपर की तरफ नहीं गया है। तो ये स्टॉक अराउंड बीस पैसा पच्चीस पैसा के आसपास ट्रेड कर रहा है। लेकिन ये लेवल के आसपास दो हज़ार बीस के बाद जब मार्केट धीरे धीरे रिकवर करना स्टार्ट किया तो ये स्टॉक के अंदर देखो थोड़ा मूवमेंट हमको देखने के लिए मिला है। तो ये स्टॉक अभी अगर आप देखोगे जो ऊपर लेवल के आसपास इस पे जो हाई देखने के लिए मिल रहा है टू पॉइंट फाइव लेवल के आसपास, टू पॉइंट फाइव के आसपास जनरली ये हाई ऊपर की तरफ बनाया है। और जो लो इस पे देखने के लिए मिल रहा है पॉइंट फाइव के आसपास इस पे लो बन रहा है, जनरली ये लेवल के आसपास पॉइंट एट के आसपास ये लो बन रहा है। तो काफ़ी लोगों का ये क्वेश्चन है कि, कि हमको ये स्टॉक के अंदर अभी इन्वेस्टमेंट करके जाना चाहिए या नहीं, क्योंकि ये लेवल के आसपास आप देखोगे, आ, मैंने स्क्रीन को रिमूव कर देता हूँ जो ड्रॉ किया है, आ, तो देखो इसी लेवल के आसपास आप देखोगे मार्केट, ये मैंने मंथली कैंडलस्टिक पैटर्न ओपन किया है, तो मंथली कैंडलस्टिक पैटर्न के हिसाब से तो ये स्टॉक देखो एक रेंज के अंदर चल रहा है और इसी लेवल के आसपास बेसिकली एक बेस बनाने की कोशिश कर रहा है। तो काफ़ी लोगों का ये क्वेश्चन है कि इसी लेवल के आसपास हम इस पर बाय करेंगे या नहीं, क्योंकि देखो स्टॉक अगर ये लेवल के आसपास बाय करेंगे सपोर्ट लेगा और इसी लेवल से अगर ऊपर की तरफ आता है जनरली ये टू रुपीज़ के आसपास, ये लेवल के आसपास तो मूवमेंट इस पे देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि टेक्निकल के हिसाब से उसी लेवल के आसपास देखो हमारा रेजिस्टेंस आ रहा है। तो ये लेवल के आसपास अगर ये टारगेट लेके जाएंगे तो उनका कैपिटल तो डबल हो जाएगा और अस्सी पैसा के आसपास ये स्टॉक का प्राइस है, तो अस्सी पैसा के आसपास प्राइस है, मतलब वो काफ़ी अच्छा खासा क्वांटिटी इस पे भी ले सकते हैं, जो कि उनका जो कैपिटल है कैपिटल ये लेवल के आसपास डबल हो जाएगा। आ, लेकिन देखो इस पे इन्वेस्टमेंट करने से पहले मैं एक बार फंडामेंटली आपको बता देना चाहता हूँ कि स्टॉक कैसा है, कैसे स्टॉक परफॉर्म कर रहा है, स्टॉक का जो कंपनी का साइट है उसके भी हम जाके देखेंगे, आ, कैसे कैसे क्या चीज़ें कंपनी का साइट पे लिखा हुआ है, तो वो सारी चीज़ें मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो देखिए ये लेवल के आसपास मैंने ये Maharashtra Corporation stock के अंदर मैंने देखो इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन तो आपको ऑलरेडी बता दिया है कि उनचास करोड़ के आसपास मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और जो भी स्टॉक के अंदर आप इन्वेस्टमेंट करने के लिए जाना चाहते हो जनरली उसका जो पी है अगर वो टेन टू फिफ्टीन के अंदर आपको पी देखने के लिए मिलेगा तो वो स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट करोगे तो काफ़ी अच्छा रिटर्न उस पर जनरेट होता है। ये देखो थ्री ट्वेंटी सेवन के आसपास ये पी दिखा रहा है। तो देखिए मेरे एनालिसिस के हिसाब से मुझे अभी इस स्टॉक के अंदर कोई इन्वेस्टमेंट वगैरह नहीं करना है। मैंने क्यों अभी इसी लेवल के आसपास इंटरेस्टेड नहीं हूँ ये स्टॉक के अंदर जाने के लिए, क्योंकि ये लेवल के आसपास अगर आप उसका क्वार्टरली रिजल्ट देखोगे तो देखो इसका क्वार्टरली रिजल्ट मैंने यहाँ पे आपको शेयर करने के लिए जा रहा हूँ। ये देखो जून थर्टीन से लेकर ये लेवल के आसपास, ये देखो जून थर्टीन से लेकर जून दो हज़ार तेरह से जून दो हज़ार चौबीस के आसपास ये रिकॉर्ड यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। ये देखो जून दो हज़ार तेरह से दो हज़ार पंद्रह तक दो साल का डाटा यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। उसके बाद देखो ये डाटा यहाँ पे है नहीं। तो अगर इस टाइप का सिनेरियो देखने के लिए मिलता है, अगर आपको डाटा साइट के अंदर देखने के लिए नहीं मिलता है तो वो कंपनी पे कुछ तो झोल हुआ होगा या इसीलिए वो डाटा जो है वो प्रॉपरली यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिल रहा है। और ये लेवल के आसपास देखो जो स्टॉक के अंदर थोड़ा मूवमेंट हमको देखने के लिए मिला है, जो पॉजिटिव डायरेक्शन पे मूव आया है।
ये लेवल के आसपास मैंने आपके साथ अभी अभी शेयर किया था कि जो मूवमेंट आया है ये दो हज़ार इक्कीस के बाद चालीस पैसे के आसपास स्टॉक था और चालीस पैसा से लगभग दो पॉइंट चार के आसपास four to five times five hundred percent के आसपास ये जो रिटर्न दिया था दो हज़ार इक्कीस के आसपास। दो हज़ार इक्कीस के आसपास ये देखो डाटा तो यहाँ पे हमको देखने के लिए नहीं मिल रहा है। यहाँ पे डाटा दो हज़ार तेईस से है, तेईस के बाद आप देखोगे तेईस के बाद देखो थोड़ा नीचे की तरफ आया, फिर ये तेईस अगस्त है ये अराउंड वन रुपीज़ से टू रुपीज़ के आसपास मूवमेंट देखने के लिए मिला, जो हंड्रेड परसेंट का रिटर्न यहाँ पे हमको देखने के लिए मिला है। ये देखो जो नेट प्रॉफिट है यहाँ पे पॉइंट फोर थ्री के आसपास था, इसी लेवल के आसपास जून पे थोड़ा नीचे की तरफ आया तो इसलिए चार्ट के ऊपर आपको वो नीचे दिखा रहा है। उसके बाद देखो ये क्वार्टर पे काफ़ी अच्छा खासा इस पे नेट प्रॉफिट हमको देखने के लिए मिला था जून तेईस से दिसंबर तेईस। इसीलिए स्टॉक के अंदर ये जो मूवमेंट यहाँ पे देखने के लिए मिला है, देखो जून के बाद दिसंबर तक ये मूवमेंट हमको ऊपर की तरफ देखने के लिए मिला है। दिसंबर दो हज़ार तेईस से ये जो मार्च दो हज़ार चौबीस तक ये लेवल के आसपास देखो इतना आपको डाटा के हिसाब से इतना प्रॉफिट देखने के लिए नहीं मिलेगा, इसीलिए मार्केट जो है थोड़ा नीचे की तरफ आ गया है। और जून के हिसाब से जून दो हज़ार चौबीस पे ये पॉइंट फाइव वन के आसपास डाटा देखने के लिए मिल रहा है। तो देखो अभी ये लेवल के आसपास अगर आप नेट प्रॉफिट देखोगे क्वार्टरली के हिसाब से ये बीच बीच में इस पे नेगेटिव रिटर्न भी हमको देखने के लिए मिल रहा है। अगर आप टोटल ईयर वाइज डाटा देखने के लिए जाओगे, देखो ईयरली डाटा के हिसाब से यहाँ पे कंटिन्यू आपको नेगेटिव डाटा देखने के लिए मिलेगा। तो अगर किसी भी कंपनी के अंदर आप इन्वेस्टमेंट करके जाना चाहते हो और आपको कंटिन्यू नेगेटिव डाटा दिख रहा है, मतलब उस पर लॉस आपको देखने के लिए मिल रहा है जो नेट प्रॉफिट है, तो उसके अंदर आपको जाने से पहले थोड़ा सोचना पड़ेगा, क्योंकि मैं तो इसी लेवल के आसपास अभी इस पे इन्वेस्टमेंट नहीं करूंगा। ये मैंने मेरा ओपिनियन आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। आप इस पर आपका खुद का पैसा इन्वेस्ट करने से पहले आपकी फाइनेंशियल एडवाइजर के साथ एक बार बात कर लीजिएगा। तो मेरा राय जो मैंने शेयर कर रहा हूँ ये स्टॉक के हिसाब से, अभी इसी लेवल के आसपास मुझे इस पर एंट्री नहीं करना है। मुझे ये स्टॉक थोड़ा बेटर जब परफॉर्म करेगा तो अभी मैंने एंट्री करने के लिए जाऊँगा, क्योंकि देखो ये स्टॉक दो हज़ार तेईस के कंपैरिजन में इसका नेट प्रॉफिट भी काफ़ी कम आया है। और ये स्टॉक के अंदर आप और एक चीज़ मैंने यहाँ पे आपको दिखाना चाहता हूँ, जो उसका इन्वेस्टर है, जो प्रमोटर है उसका, उसके खुद के पास देखो कितना प्रमोटर का होल्डिंग है। प्रमोटर होल्डिंग ये देखो सोलह परसेंट के आसपास खुद के पास होल्डिंग है। और पब्लिक के पास कितना है, ना इस पे कोई एफ I I invest किए हैं ना कोई डी I I invest किए हैं, ये सिर्फ पब्लिक जो बाय करके रखे हैं। पब्लिक इस पे देखो तिरासी परसेंट पब्लिक ही बाय करके रखा है। और इसके ऊपर ये देखो जो प्रमोटर का थोड़ा सा बढ़ा है यहाँ पे जो होल्डिंग थर्टीन परसेंट से सिक्सटीन परसेंट हुआ है, ये टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के बाद ही हुआ है। तो उसके बाद आप देखोगे मार्केट ये टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के बाद जब ये स्टॉक ऊपर की तरफ गया था उसी लेवल के आसपास ये प्रमोटर होल्डिंग थोड़ा इस लेवल के आसपास आपको बढ़ते हुए देखने के लिए मिलेगा। लेकिन देखो पब्लिक के पास ऑलरेडी eighty four percent eighty five percent के आसपास स्टॉक है, तो उस टाइप का स्टॉक पे एंट्री करना थोड़ा रिस्की रहता है। कभी कभी उस पर आ जाता है, अगर उनके पास अच्छा ऑर्डर वगैरह आ जाता है तो फिर उस पर प्रॉपर प्रॉफिट हमको देखने के लिए मिलता है, लेकिन इस पर थोड़ा एंट्री करना अभी रिस्की होगा। और देखो मैंने उसका साइट को यहाँ पे ओपन किया है। ये साइट के अंदर आप जाके अगर देखोगे इस पे साइट पे उतना कुछ आपको डिटेल देखने के लिए नहीं मिलेगा। मैं एक बार इसका ये देखो इन्वेस्टिंग, ट्रेडिंग और टेक्सटाइल के अंदर ये काम कर रहे हैं। ये मैंने इन्वेस्टिंग के अंदर ये देखो क्लिक किया और उसका जो पेज यहाँ पे ओपन हो रहा है फोर जीरो फोर, मतलब पेज नहीं मिल रहा है। और इन्वेस्टिंग के अंदर क्लिक कर रहा हूँ, इन्वेस्टिंग के अंदर ये देखो कुछ ओपन नहीं हो रहा है। और यहाँ पे टेक्सटाइल के अंदर क्लिक कर रहा हूँ, देखो कुछ खोल नहीं रहा है। तो इस पे अगर आप इन्वेस्टर के अंदर जाके देखोगे, मैंने उनका जो इन्वेस्टर है ये लेवल के आसपास उनका इन्वेस्टर के अंदर जाके देख रहा था एक एक करके कि कुछ ऐसा कुछ इंफॉर्मेशन मिल रहा है क्या। ये देखो मैंने व्यू पी डी एफ कर रहा हूँ, ये पी डी एफ के अंदर कुछ इंफॉर्मेशन आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा, सिर्फ प्लेन एंड सिंपल यहाँ पी डी एफ ओपन हुआ है। तो ये मैंने मेरा ओपिनियन अभी शेयर कर रहा हूँ। मैंने तो अभी इस कंपनी के अंदर अभी कोई इन्वेस्टमेंट करके नहीं जाने वाला हूँ। अगर आप खुद इस पर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो आप आपकी फाइनेंशियल एडवाइजर के साथ एक बार बात कर लीजिएगा। आपका क्या राय है मुझे एक बार कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताइएगा।